Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो guys please subscribe my channel. Guys, एक जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा, जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, ये एक Timeless reading है, तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे ये रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस, ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। ओके, सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो गाइस ये रहने वाला है कि आपकी किस्मत आपको कहाँ लेकर जा रही है, ठीक है, कहाँ लेकर जा रही है आपकी किस्मत आपको, ठीक है। So let's start your reading. Please guide कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स की किस्मत मेरे व्यूअर्स को कहाँ लेकर जा रही है। सोलमेट, आपकी किस्मत आपको सोलमेट के पास लेकर जा रही है। <laughs> ओके, गॉसिप, हम्म, प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स की किस्मत मेरे व्यूअर्स को कहाँ लेकर जा रही है। एक्सपेंशन, वाओ, अबंडेंस, सोने की तो तिजोरी, क्या बात है। Wow, self worth, beautiful. Manifest कीजिए गाइज यहीं से रीडिंग, ठीक है, क्योंकि रीडिंग अब बहुत धमाकेदार आएगी। Soulmate, forgiveness, faith, perseverance, rejection, beautiful, beautiful, and renewal, गजब, इम्पेशंस, परफेक्शन। इसको कैसे छोड़ दूं मैं?
मिस्टिसिज्म, ये पहले भी आ रहा था बट मैंने डेक में दोबारा लगा दिया था, लेकिन जिसको आना होता है ना वो दोबारा आ ही जाता है, वो बॉटम से आ गया मिस्टिसिज्म। गाइस, आप लोगों की किस्मत बहुत सही ट्रैक पर है, बहुत सही जा रहे हो। आप में से बहुत सारे लोग बहुत सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। रिजेक्शन और परफेक्शन, ठीक है, रिजेक्शन भी आपको मिला है और परफेक्शन में भी आप ही आकर दिखाने वाले हैं। That's great. Start करते हैं हम सोलमेट के साथ, ठीक है। कार्ड आया था कहाँ लेकर जा रही है आपकी किस्मत। देखिए, सबसे पहले तो आपकी किस्मत आपको एक अच्छे पार्टनर से मिलवाएगी, ठीक है, क्योंकि आप में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने बहुत लॉयल्टी दी है और बहुत ही ज्यादा उन्होंने अपनी लाइफ में अपने लिए भी किया और दूसरों के लिए भी किया, तो डिजर्विंग है, ठीक है, डिजर्विंग है वो लोग। सोलमेट यहाँ पर निकल कर आया है फॉरगिवनेस के साथ, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने गलत करने वालों को भी यहाँ माफ किया है, ठीक है। मेरी रीडिंग को अगर फॉलो करते हो गाइस तो मैंने बोला है कि माफ कीजिए, माफ करने से सोल कॉन्ट्रैक्ट खत्म होते हैं। सोल कॉन्ट्रैक्ट माफी मांग भी लीजिए और खत्म और दे भी दीजिए, देखिए दोनों चीजों से ही सोल कॉन्ट्रैक्ट खत्म होते हैं। तो यहाँ पर अब आप इस, आपने स्पेस क्रिएट किया क्योंकि आपने ऐसे तमाम लोगों को अपनी लाइफ से बाहर कर दिया, माफी देकर और माफी मांगकर सोल लेवल पर, ठीक है ना। तो अब स्पेस क्रिएट हो गया अच्छी चीजों के लिए, अच्छे लोगों के लिए। तो यहाँ पर आपकी माफी जो है वो अच्छे लोगों को अट्रैक्ट करेगी, यानी कि सोलमेट्स को अट्रैक्ट करेगी आपकी लाइफ में, ठीक है, सोल पार्टनर को अट्रैक्ट करेगी, क्योंकि यहाँ पर आप जिनको माफ नहीं कर रहे थे या जिनसे आपका एनर्जी कॉर्ड कनेक्टेड था, ठीक है, जिनको आप माफ नहीं कर रहे थे या जो आपको माफ नहीं कर रहे थे, वो आपकी लाइफ में बने हुए थे। जब तक वो आपकी लाइफ में बने हुए थे, वो जगह घेरे हुए थे, वो एनर्जीज को घेरे हुए थे, और जब तक वो एनर्जीज को घेरे हुए थे, अच्छी एनर्जीज आपकी लाइफ में आ नहीं सकती, ठीक है। जैसे एक रूम है, आपको उसमें एक नया सामान रखना है, कुछ नया रखना है, तो आपको पुराना सामान हटाना होगा वहां से, तभी स्पेस क्रिएट होगा। बिल्कुल वैसे ही आपने इतने सारे लोगों से यहाँ पर कनेक्शन बना रखा था, कुछ लोगों ने आपको हर्ट किया था, कुछ लोगों को जाने अनजाने हो सकता है आपने इस लाइफ या पास्ट लाइफ में हर्ट किया हो, सबसे आपकी एनर्जी कॉर्ड कनेक्टेड थी। यहाँ माफी एक जरिया है, लोगों से माफी मांग लो सोल लेवल पर जाकर, सोल माफ कर देती है तो आपके वहां सोल कॉन्ट्रैक्ट खत्म होते हैं, और अगर आपकी सोल किसी को माफ कर देती है तो आपके भी सोल कॉन्ट्रैक्ट्स खत्म हो जाते हैं, ठीक है। तो यही स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आपकी जो डेस्टिनी ने है यहाँ पर आपके लिए सोलमेट को सोचा है। आपके सोल ग्रुप के लोग अब आपकी लाइफ में आएंगे। आप इधर सोलमेट को एक रोमांटिक पार्टनर के साथ साथ उन लोगों को भी देख सकते हो, जैसे आपको अभी तक रिश्तेदार, रिलेशनशिप में जो आपके रिलेटिव्स हैं, ये सारे लोग भी अगर आपको अच्छे नहीं मिले थे तो आपको अब ऐसे लोगों से आपका रिश्ता बनेगा जो आपको सभी सोलमेट्स की तरह प्रतीत होंगे, जो आप ही के सोल ग्रुप से होंगे सारे के सारे, ठीक है। कार्मिक्स नहीं होंगे उनमें, भले ही कितने भी दूर के रिश्तेदार क्यों ना हो आपके। आई I think आप समझ पा रहे हो, ठीक है ना। सो यही चीज यहाँ पर निकल कर आई है। दूसरा गॉसिप एंड फेथ। देखिए यहाँ पर क्या है, मुझे लगता है कि आपने अगर कोई काम किया यहाँ पर, आपने अच्छे मन से भी चीजें की, लेकिन हो सकता है कि आपके बारे में गलत बातें बोल दी गई हों, या फिर आपका मन कितना भी साफ क्यों ना रहा हो, दुनिया आपको दिखावे से ही जानती है, ठीक है। मैंने एक बार पोस्ट डाला था कम्युनिटी में कि आप दुनिया जो है वो आपको दिखावे से जानते हैं और ईश्वर जो है वो आपको नियत से जानते हैं, ठीक है। तो हो सकता है आप उतना अच्छा दिखावा ना कर पाते हो, लेकिन आपकी नियत साफ है, ठीक है। तो नियत का रिजल्ट तो ईश्वर देंगे, और दिखावे से तो इंसान ही खुश होता है, और बाद में अगर नियत साफ है तो इंसान भी खुश हो ही जाता है आपसे। तो यहाँ पर गॉसिप हो सकता है पास्ट में लोगों ने आपको आ, थोड़ा सा गलत बोला हो, या फिर आपके आपके बारे में ऐसा बोला हो कि आप कुछ कर नहीं सकते, कुछ भी बोला हो, कोई भी गॉसिपिंग अगर आपके बारे में हुई है और आपने डिवाइन पर फेथ रख के अपनी नियत साफ रख के सारे काम किए हैं, तो यकीन मानिए गाइस बड़ा अच्छा रिजल्ट देखने वाले हैं आप और वो सारे लोग जिन्होंने आपकी पीठ पीछे बातें की हैं, ठीक है ना। तीसरा, यहाँ पर मुझे लगता है कि परसिवेरेंस कार्ड के साथ कि अब आप में इतनी हिम्मत आ गई है। देखिए यहाँ पर यूनिवर्स ने आपको बहुत सपोर्ट किया है, ठीक है, लेकिन अब मुझे लगता है कि इतनी हिम्मत आ गई है तो बहुत अच्छा सोल एक्सपेंशन आपकी डेस्टिनी आपको दिखाएगी अब। मतलब सोल का एक्सपेंशन होने का मतलब है कि बहुत चीजें हील हो जाना, ठीक है। जो भी आपके वुंड्स थे, आपके घाव थे, जो भी आपको चीजें ट्रिगर कर रही थी, वो बहुत हद तक हील हो जाना, ये है सोल एक्सपेंशन। तो ये भी आपकी किस्मत आपको देने वाली है, ठीक है, बहुत हद तक आप हील हो जाएंगे। यहाँ पर अबंडेंस और रिजेक्शन, मुझे ऐसा लगता है कि कभी पास्ट में अगर आपको रिजेक्शन मिला है, ठीक है, और आपने ये सोचा है कि आ, हमेशा ऐसा क्यों होता है कि दुनिया के सारे लोग आकर मुझे ही रिजेक्ट मारते हैं, ठीक है, ऊपर अबंडेंस है <laughs> ठीक है ना, तो रिजेक्शन भी मिला है तो मतलब जैसे कहते हैं ना कि एक हाथ अगर कुछ गया है तो दूसरे हाथ मिलेगा भी, तो तो अबंडेंस भी है डियर यहाँ पे आपके लिए, ठीक है। आपको नहीं पता पत्ते खुलेंगे, अभी चलते जाइए आगे। यहाँ पर अबंडेंस का कार्ड है, मतलब यूनिवर्स ने आपके लिए सारी चीजें सोच के रखी हैं और वो चाहते हैं कि ये सारी चीजें आप खुद से कमाएं, खुद से अर्न करें। मतलब एक होता है कि आपको किसी के द्वारा चीजें मिल गई, ये अबंडेंस आपको किसी के द्वारा मिल गई। एक होता है कि वो चीजें आपने खुद अर्न करी, खुद कमाई। तो रिजेक्शन आपको मिला है तो फिर you know earning भी अगर आप खुद करते हैं तो फिर वो बेस्ट आंसर होता है। तो अबंडेंस का कार्ड वही चीज दिखा रहा है कि अगर आपको पास्ट में कभी रिजेक्शन मिला है कि आप वर्ती नहीं है, तो देखिए दोनों ही कार्ड्स यहाँ मौजूद हैं, अबंडेंस का भी और सेल्फ वर्थ का भी। ये आपके फेथ का रिजल्ट है जो आपने अपनी साफ नीयत के साथ किया है, ठीक है। यहाँ पर अबंडेंस और सेल्फ वर्थ दोनों ही मौजूद हैं, ठीक है, और रिन्यूअल भी है यहाँ पे। सो मतलब आपकी किस्मत आपको जहां भी लेके जा रही है वहां पर बहुत सारा मनी है, आपकी खुद की वर्थ होगी वहां पे, और आप एक न्यू स्टार्ट डेफिनेटली करेंगे अपनी लाइफ में, ठीक है। यहाँ पर रिजेक्शन के बाद इंसान बदलता है और टाइम नहीं लगता है रिजेक्शन से परफेक्शन में आने में, ठीक है। सिर्फ थोड़ा काम करना पड़ता है खुद पे, लेकिन इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है। सो ये भी है गाइस।
ठीक है, ये चीजें मुझे यहाँ पर नजर आ रही। इम्पेशंस का कार्ड दिखा रहा है कि अभी भी हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत पेशेंस नहीं बना पा रहे, आपको लग रहा है कि यही सही समय है, यही सब कुछ मिल जाना चाहिए, इसी समय मिल जाना चाहिए, बट डिवाइन टाइमिंग पर जब जो चीज आपको मिलेगी ना वो आपको सरप्राइजेस की तरह मिलेगी। सो आप बस फेथ रखते जाइए जैसे आपने अभी तक रखा है। बहुत ही बेस्ट डेस्टिनी मुझे आपकी नजर आती है। Wow, love life, door to romance, bottom से एप्रिसिएशन भी है, अटैचमेंट, अटैचमेंट का इशू है यहाँ पे बहुत सारे लोगों के साथ। Strategy, envy, hmm, sun, caring connection and hostilities, temple path, happy family, beautiful, beautiful. Hmm, okay, तो डेस्टिनी क्या आएगा इस देखिए यहाँ पर आ, आपकी किस्मत आपको कहाँ लेकर जा रही है। देखिए सबसे पहला कार्ड आया है डोर टू रोमांस का, ठीक है। सो आपकी जो लव लाइफ है वहां पर मुझे ऐसा लगता है कि चीजें अगर ठीक नहीं हो पा रही थी तो उसका कारण मुझे लगता है जेलस लोग या फिर नेगेटिविटी, कुछ कार्मिक पैटर्न्स, इन्हीं की वजह से आप अपनी पर्सनल लाइफ में बहुत सफर करते हुए आए हो, ये नजर आ रहा है एनवी कार्ड के साथ, ठीक है। या तो आपका कनेक्शन इतना इतना खूबसूरत कनेक्शन था, केयरिंग कनेक्शन आया है कि लोग आपके कनेक्शन को देखते जलते थे, ठीक है। और वो जो कहते हैं ना कि एविल आई, तो वो हो सकता है कि कुछ लोगों ने यहाँ पर आ, उस चीज की नजर लगना जिसे हम कहते हैं, तो हो सकता है वो हुआ हो। लेकिन यहाँ पर मुझे ये नजर आ रहा है कि आपकी जिस तरीके से ब्लॉकेजेस हील हो रहे हैं, आप अपने ऑरा को जो प्रोटेक्ट कर रहे हो, ऑरा प्रोटेक्शन के लिए भी मैंने आपको बताया है, कैंडल वैक्स में बताया था मैंने, ठीक है, आप उस चीज को ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज मुझे स्पेशली नजर आ रही है कि लव लाइफ में स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग न्यू बिगनिंग है। और यहाँ पर एप्रिसिएशन और सन, एप्रिसिएशन तो मिलना है गाइस, ठीक है, अबंडेंस आएगी, सेल्फ वर्थ आएगी तो एप्रिसिएशन आएगा। जिसके पास मनी है उसके पास ताली बजाने वाले लोग अपने आप आते हैं, ठीक है। जिसके पास राजगद्दी है उसके पास भी ताली बजाने वाले अपने आप आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एप्रिसिएशन और सन दोनों ही कार्ड सिखा रहे हैं कि यहाँ पर ब्यूटीफुल आपका ऑरा है और लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। सन कार्ड के साथ मुझे आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, सन आता है रीडिंग में, तो जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो वो मैनिफेस्टेशन यूनिवर्स के थ्रू रिकॉग्नाइज की जा रही हैं, आपकी वो सारी मैनिफेस्टेशंस पूरी होंगी।
हैप्पी फैमिली और टेम्पल पाथ। मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी प्रेयर्स की हैं और सिर्फ एक टाइम तक लाइफ में आपने सिर्फ प्रेयर्स की हैं, रिजल्ट्स नहीं मिले हैं। दूसरे लाइफ में आपको प्रेयर्स करने की, दूसरे चैप्टर में आपको प्रेयर्स करने की जरूरत नहीं है, सीधे रिजल्ट्स देखिए। अटैचमेंट का एक इशू मुझे अभी भी नजर आता है काफी सारे लोगों के बीच में। आप जिस भी पार्टनर के साथ हैं वो आपका ऑलरेडी एक केयरिंग कनेक्शन है, लेकिन आपको फिर भी उसके साथ एक बहुत स्ट्रांग अटैचमेंट है, ठीक है। अटैचमेंट कहीं ना कहीं आपको लो वाइब्रेशन में लेके जाती है, क्योंकि अटैचमेंट आपको इनसिक्योरिटी में लेकर जाती है, अटैचमेंट आपको फियर में भी लेकर जाती है, और अटैचमेंट कहीं ना कहीं आपको बहुत ज्यादा अंदर से बेचैन करती है, इम्पेशंस करती है, ठीक है। अटैचमेंट है ये जो आपको इम्पेशंस कर रही है, जो आपको डरा रही है कि कनेक्शन खो जाएगा, इंसान खो जाएगा, ठीक है। जबकि ये जो कनेक्शन है ये केयरिंग कनेक्शन है, केयरिंग लिखा है उस पर, इसका मतलब है कि ये दो तरफा कनेक्शन है, ठीक है। आप इस कनेक्शन के लिए अगर पॉजेसिव नहीं भी होंगे तब भी ये कनेक्शन कहीं नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो ये एक इशू आ रहा है आप लोगों के लिए, इस इशू को हील करने की जरूरत है आपको। अगर आप फ्री छोड़ते हैं खुद को और अनकंडीशनल लव में आते हैं तो ये इशू सही हो जाएगा आपका, ठीक है। आप बहुत अच्छे से लाइफ को जी पाएंगे, इनसिक्योरिटी, फियर के सारे ब्लॉकेजेस आपके हील होंगे, क्योंकि कनेक्शन आप ही का है और आपकी डेस्टिनी में भी है, ठीक है। आपकी किस्मत इससे मिलवाएगी आपको आने वाले समय में, ठीक है। इश्यूज को हील कीजिए, अटैचमेंट मत रखिए, ठीक है। आप किसी चीज को पकड़ के मैनिफेस्ट करते हैं, बिल्कुल जैसे आपने ना ये कार्ड है, ये कार्ड आप पाना चाहते हैं, ठीक है, यूनिवर्स से मांग रहे हैं और आप इसको पकड़े हुए हैं कि यूनिवर्स ने ये मुझे दे दिया, यूनिवर्स ये मुझे दे रहे हैं, दे रहे हैं। जब तक आप इसे फ्री नहीं छोड़ेंगे ना तब तक ये अट्रैक्ट नहीं होगी आपकी तरफ। आपने, आपको कहना क्या है कि मैंने यूनिवर्स को, मैं ये चीज चाहता हूं, मैंने यूनिवर्स को सौंप दी है, अगर मेरे लायक है तो ये मुझे मिलेगी, तब ये चीज आकर आपसे आकर्षित होती है। आपको इस तरीके से मैनिफेस्ट नहीं करना है कि आप इसको हाथ में पकड़ के मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर कार्ड है हॉस्टिलिटीज और स्ट्रैटेजी। देखिए आपके लिए divine universe, angels, spirit guides, जो भी आपके इष्ट आराध्य हैं वो आपके लिए स्ट्रैटेजीज खुद ही प्लान कर रहे हैं सारी, ठीक है। सारी चीजों को अलाइन ये खुद कर रहे हैं यहाँ पे। और मुझे ऐसा लगता है कि आपके रास्ते में जो भी ब्लॉकेजेस आ रहे हैं उन सारे ब्लॉकेजेस को रिमूव करने का भी काम ये कर रहे हैं। यहाँ पर लॉर्ड गणेशा की एनर्जी नहीं है, लेकिन मुझे लॉर्ड गणेशा की एनर्जी फील हो रही है। वाह, यहाँ भी हैप्पी फैमिली है with ten of pentacles card, moon, fool, स्टार, तीन मेजर अरकाना आए हैं, फूल, मून और स्टार, ये भी आ रहा है। वाओ, चार चार मेजर अरकाना, वन टू थ्री फोर, एक ही रीडिंग में पांच में से चार मेजर अरकाना है यहाँ पे। अगेन फाइव, पांच major arcana, empress, beautiful energy, seven of wands, page of swords, eight of pentacles and hierophant. देखिए गाइस, यहाँ पर अगेन हायरोफेंट एक और मेजर अरकाना है। आपकी रीडिंग में मैंने टैरो से दस कार्ड्स लिए और दस में से ऊपर चार और नीचे दो, ठीक है, सात सात मुझे, अ, छह, छह मुझे यहाँ पर मेजर अरकाना नजर आ रहे हैं, ठीक है। ये छह छह मेजर अरकाना आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले तो है टेन ऑफ पेंटिकल्स, अबंडेंस का कार्ड है ये, फैमिली का कार्ड है ये, ये हैप्पी फैमिली का कार्ड है, ये नीचे एम्प्रेस आई हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये परफेक्शन के बगल में एम्प्रेस, पता है क्या मैसेज दे रहा है परफेक्शन और एम्प्रेस? ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जितने लोग परफेक्शन में हैं <laughs> उनकी लाइफ में उनकी शादी मैनिफेस्ट हो रही है, ठीक है। बहुत सारे लोग यहाँ शादी करना चाहते हैं, एक अच्छे पार्टनर के साथ करना चाहते हैं, हायरोफेंट कार्ड के साथ मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी शादी। और कुछ लोग हो सकता है कि अपनी, अ, प्रेगनेंसी मैनिफेस्ट कर रहे हैं। कुछ लोग मुझे लगता है कि अपनी हैप्पी मैरिड लाइफ, अगर ऑलरेडी मैरिड है तो एक हैप्पी मैरिड लाइफ, अ, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये तीनों चीजें यहाँ पर मैनिफेस्ट हो रही है। चौथी चीज जो यहाँ मैनिफेस्ट हो रही है वो है स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग करियर। एम्प्रेस मेरे लिए बात करती हैं गाइस कि आपका खुद का एम्पायर है, बिजनेस करते हो आप, ऑनलाइन कुछ करते हो, ठीक है, ऑनलाइन टीचिंग करते हो, या फिर आ, आप लॉयर हो, वकील हो, गवर्नमेंट जॉब में हो, क्योंकि हायरोफेंट भी है, नहीं हो, अगर उस चीज की प्रिपरेशन कर रहे हो, मुझे वो सारी चीजें मैनिफेस्ट होते हुए नजर आ रही है। हायरोफेंट गवर्नमेंट जॉब की भी बात करता है, लॉयर की बात करता है, वह, अम, यहाँ पर जज की बात करता है। इस फील्ड में अगर आप हैं, ठीक है, सिविल सर्विसेज में अगर आप हैं, तो डेफिनेटली मुझे ये एनर्जी लग रही है कि अगर आप इस तरह की कोई, अ, पोस्ट को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो वो भी यहाँ मैनिफेस्ट होगी आपकी। स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग करियर है यहाँ पे। यहाँ पर स्टार कार्ड है, मुझे बहुत लोगों के लिए लगता है कि आप नेम फेम को भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, उस चीज पर भी आप बहुत काम कर रहे हो कि आपको नेम मिले, फेम फेम मिले, स्टार की तरह आपको लोग जाने, आपके बहुत सारे फॉलोअर्स हों। पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, आपकी किस्मत आपको जहाँ लेके जा रही है। देखिए ये, ये इस पे भी डिपेंड करता है कि आप में से कौन से लोग क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोग स्टार बनना मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो स्टार बनना चाहते हैं अपनी लाइफ में, नेम फेम पाना चाहते हैं, तो ठीक है, डेफिनेटली अगर आप मैनिफेस्ट करेंगे तो चीजें मिलेंगी। यहाँ पर moon and seven of wands, एक चीज मुझे यहाँ पर नजर आती है कि मून कहीं ना कहीं आपको भ्रम कर, भ्रमित करता है। मतलब कहने का ये है कि आप बहुत ही चंचल मन के हैं, और ये आपको काफी इम्बैलेंस करता है, ठीक है, आपके इमोशंस के मामले में। और उसके बाद आप बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपने मून को स्ट्रॉन्ग करने के लिए यहाँ पर आप मेडिटेशन कर सकते हैं, ठीक है, फुल मून और न्यू मून के आसपास बहुत ज्यादा, या फिर आप माला जाप कर सकते हैं, मंत्र चैंटिंग जिसे हम बोलते हैं, माला जाप अगर आप करते हैं इसके लिए तो बहुत अच्छा है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको बता दूंगी कोई मंत्र, ठीक है, अगर आप करना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ये चीज आपकी बैलेंस रहेगी अगर आप बहुत ही इमोशनली वीक हैं तो। ये मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। ऑल्सो मुझे ऐसा लग रहा है ऑनलाइन आप कुछ भी कर रहे हो तो उसमें भी एक बहुत अच्छा बूम आपको देखने को मिलेगा, जैसे कहते हैं ना कि एक गजब का मतलब फ्लो, ठीक है, तो मतलब तेजी से देखने को मिलने वाला है आपको। इस तरीके की मुझे आपकी रीडिंग नजर आ रही है, काफी ब्यूटीफुल रीडिंग है, ठीक है। मैनिफेस्ट करिए, मैंने आपको पहले ही बोला था कि मैनिफेस्ट करिए रीडिंग, आपकी रीडिंग बहुत अच्छी आई है। देखते हैं एंजल्स क्या बताते हैं आपको। El Morya, awakening presence, the universe is with you, we are a clock of protection and love. Melchizedek, higher learning, and Archangel Michael, trusting heaven, Lady Venus, ठीक है। हम्म। El Morya, awakening presence, the universe is with you, we are a cloak of protection and love. ये आपसे कह रहे हैं कि यूनिवर्स आपके साथ है और आप प्रोटेक्टेड हैं, आप लव्ड हैं, आपको बहुत प्यार दिया जा रहा है। Higher learning, you have learn from experiences, more inner studies now required to further progress. ये आपसे कह रहे हैं कि आपने बहुत कुछ ऑलरेडी लर्न कर लिया है, अब आपकी फर्दर प्रोग्रेस के लिए और ज्यादा हायर लर्निंग आपको दी जाएगी और अच्छी बातें आपको सिखाई जाएंगी। Archangel Michael, trusting heaven, you are safe, angels stand close, surrender your concern and allow a miracle to occur. Okay, ये आपसे कह रहे हैं कि आप सेफ हैं और एंजल्स आपके आसपास ही खड़े हुए हैं, ठीक है। सरेंडर करिए अपने कंसर्न को, जब आप कहेंगे, आप जब इनको बुलाएंगे तभी आएंगे, ठीक है। तो अपना जो भी आपका कंसर्न है उसे सरेंडर करिए और देखिए कि मिरेकल किस तरीके से होते हैं। ओके डियर्स, ये आपकी रीडिंग निकल कर आई है, बहुत ही खूबसूरत रीडिंग है, जरूर मैनिफेस्ट करें। और गाइज मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। Thank you guys.